ईशा सिंह और Alice के बीच में भैया अब फाइट होनी शुरू हो चुकी है। जी हाँ, आज भैया इन दोनों में हंगामा हो जाता है, हंगामा अविनाश को लेकर हो जाता है। मुझे तो ऐसा लग रहा था कि भैया इनका कोई लव वव का सीन चल सकता है अविनाश या फिर Alice में, अविनाश या फिर ईशा में। ठीक है, खैर तीनों फिलहाल के लिए बेस्ट फ्रेंड नज़र आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर अब एक बड़ी चीज़ होती है, अब ये चीज़ आगे चलकर कुछ और भी बन सकती है। दरअसल क्या हुआ कि यहाँ पर अविनाश है वो बाथरूम के आगे गेट बंद था, उसके अंदर कांच लगा हुआ है, मतलब कि आप देखा होगा कि मिरर है वो गेट में लगा हुआ है। तो घर वाले क्या करते हैं, खुद को उस कांच में ऐसे देख लेते हैं। अब बाथरूम के सामने वो खड़े हैं, शायद अंदर कोई था तो वो वेट कर रहे थे अविनाश की भैया कोई बाहर आए तो सीधा मैं घुस जाऊं। लेकिन इसी बीच ईशा सिंह है वो अपना फेस साफ कर रही होती है और फेस साफ करते करते वो अविनाश को बोलती है, अरे यार थोड़ा साइड हटे यार, तू तो कुंडली में ही आकर बैठ गया, साइड हट। Alice जब ये चीज़ें सुनती है तो वो बोलती है, भाई क्या बोल रही है, थोड़ा सोच के बोल। हाँ तू बोल क्या रही है, सोच तो सही पहले तू क्या बोल रही है। Alice ऐसे बोलती है ईशा को, तो ईशा बोलती है अरे भाई हम बात कर रहे हैं, तू चुप रहे, हम दोनों में बात हो रही है ना। अब वो बात वहीं पे थोड़ा बहुत वो करके आ, हो जाता है। और उसके बाद फिर जब ये तीनों रात के टाइम शायद अंधेरे में बैठे होते हैं तो उसके बाद यहाँ पर ईशा बोलती है कि Alice क्या हुआ, मतलब कि तुझे क्या बुरा लगा है, इतना मुंह फुलाकर क्यों बैठी है। तो Alice बोलती है देखो वो जो तुमने बोला था ना वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया, तुम ऐसे नहीं बोल सकती हो। और वो बोल रही कि मैं मजाक में बोल रही थी, वो कहती नहीं मजाक में तू नहीं बोल रही थी, जो तूने वो पॉइंट बोला था ना वो तुम्हारे बोलने की और टोन वो तुम्हारी अलग थी, तो तुमने वो मजाक में नहीं बोला और वो बहुत गलत बोला है तुमने। तो ये चीज़ें हैं फिलहाल होती हुई नज़र आ रही है, यानी Alice है वो अविनाश का साइड लेती हुई नज़र आ रही है कि भाई उसको कैसे बोल दिया कि तू कुंडली में आकर बैठा है। तो फिलहाल के लिए आपको पता होगा कि इन तीनों में बिचिंग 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 चलती रहती है। अगर अविनाश को भी थोड़ा सा साइड करें तो Alice और ईशा में बिचिंग चलती रहती है, इनके बीच चुगलियाँ चलती रहती है घर वालों की, अरे चलो कुछ ना कर रहे हैं ये कर रहे हैं उससे बढ़िया ही है ना, कुछ ना करने से अच्छा ये कर रहे बढ़िया है, चुगली कर रहे दिख तो रहे हैं ना। लेकिन फिलहाल के लिए इनके बीच चुगली चल रही है। हो सकता है कि अब Alice है वो ईशा को पसंद करना छोड़ दे या फिर ईशा की चीज़ें उसे अच्छी ना लगे, जिसके चलते ये दोनों अलग भी हो सकते हैं, या फिर कोई अविनाश का भी मैटर हो सकता है कि अविनाश किस साइड जाए, उस साइड जाए कि इस साइड जाए। तो ये तीनों हंगामा खड़ा कर सकते हैं आने वाले दिनों में। फिलहाल इन तीनों में से आपको कौन पसंद है? और अगर मैं बताऊं तो मुझे Alice पसंद है। Alice ने बिल्कुल सही पॉइंट भी रखा है कि ठीक है तुम्हें अगर अलग दूर करना था उसको तो नॉर्मली बोल सकते हो, कुंडली में आकर बैठ गया है। बिग बॉस में ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती और वैसे तुम अब खुद को दोस्त बोलते हो तो ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती। तो Alice ने बिल्कुल सही पॉइंट पे उसे टोका है। आज के एपिसोड में ये चीज़ें दिखाई जाएगी, आप इस पर क्या बोलेंगे? फिलहाल सलमान खान का आपको पता है मुद्दा हो रखा है। अब तो कहीं ना कहीं लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने भी क्लियर कर दिया कि भैया हमने ही मारा है यहाँ पर बाबा सिद्दीकी को, जो कि सलमान खान के खास फ्रेंड है। और उस नोट में कहा गया है कि सलमान खान के आप दोस्त हो इसलिए आपको अपनी जान गंवानी पड़ी है।
फिलहाल आप क्या बोलेंगे इस पर लिख डालिए और इसके साथ गाइस आप हमें फॉलो और सब्सक्राइब कर लें।